हेलो बच्चो तो आज हम ये कर रहे हैं इसमें 1.4 का 1st का 3rd बाट तो जैसा कि इसमें पूछा गया है हमसे कि शान्त और अशान्त के बारे में शान्त और अशान्त के बारे में पूछा गया है तो सबसे पहले इसमें हमारा जो काम है वो है कि हमने नीचे वाली जो संख्याओं का पहले हमने लगुत्तम लेना है यानि LCM ठीक है बच्छो और याद रखना सिर्फ यह जो है नीचे वाली संख्याओं का लगुत्म लेना है उसका नहीं लेना है ठीक है बच्छो ओपर नीचे वाली का तो सबसे पहले हम सोला सो का लगुत्म लेंगे यहां पर ध्यान से आपने समझना है सोला सो क्योंकि हैं आई तिंग मुझे लग रहा है जोड़ा सोट पढ़ेगा तो थोड़ा एक्स्ट्रा भी एक चलो एक बोक्स बना लेते हैं सबसे पहले सोला सो को हम कितने पर करेंगे दो पर तो यह फिर इसको दो पर करेंगे दो दूनी चार जीरो जीरो फिर इसको दो पर करेंगे दो एकम दो जीरो जीरो फिर इसको दो पर करेंगे दो पंजे दस जीरो फिर यह दो पर जा सकता है दो दूनी चार दो पंजे दस पच्चिस आगे तो अब इस पच्चिस को हम यहां से मिठ आके यहां लेते हैं, अब ये जाएगा कितने पे, पांच पे, तो पंजे पंजे बच्चिस और पांच ये कम, पांच, तो ठीक है बच्चों, ये है हमारा LCM, लगुत्तम, अब इसमें हमने क्या करना है बच्चों, कि सबसे पहले क्या आ जाएगा उपर पंद्रा, दो इसमें हमारे पास कितना है, दो पहले गिंते हैं, एक, दो, ती, चार, पांच, छे, दो जो है वो इसमें छे बार है, और ये पांच जो है वो इसमें दो बार है, तो जैसा कि आपको पहले ही मालूम होगा, मैंने आपको ये जो है समझाये भी है, कि शान्त रख में वो होती है जिनके दीचे दो या फिर पांच आ जाए तो अब इसमें देखो बचो यहां पे दो भी आ रहा है और यहां पे पांच भी आ रहा है तो इसका मतलब यह क्या हुई है बचो शान्त आवर्ती तो इसको हम लिख सकते हैं शान्त आवर्ती तो यह है बचो हमारा फर्स्ट का थर्ड बार और एक्सरसाइज नंबर 1.4 ठीक है बचो